मैंने इसलिए कहा था कि मा गंगा ने पहले मुझे काश्ची बुलाया था अब मा गंगा ने मुझे गोद ले लिया है और इस आज आयोजन में इतनी सारी मात्रु शक्ती की मोजूदगी मुझे अभिभूत कर रही है आप सभी समय निकाल कर यहां आई मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ साथियों मैं पार्टी के पचार में कितना भी व्यस्त होता हूँ लेकिन बनारस को लेकर हमेशा बाब निस्चिंत रहता हूँ मुझे कोई चिंता ही नहीं रहती क्योंकि सब कोच आपी लोग समाल रहते हैं इसलिए सबसे पहले मैं यही कहूंगा इस गर्मी में अपने स्वास्थ का ध्यान जरूर रखिये आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के घरों में जाना होता है गावों में जाना होता है बूत पर जाना होता है और इसलिए मेरा एक सुझाव है कितना ही काम करिये लेकिन पानी बहुत खूप पीजिये साथ मैं पानी हमेशा रखिये और कभी भी बीना खाए गर से निकले नहीं मेरा लंबे समय का अनुभव है इसलिए मेरी सदार आपको जरूर काम आएगी मातव बेहनों बीटे दस सार में पहली बार सरकार की नीतियों से लेकर मिरनयों तक हमारी माताए, बेहने, मैलाए केंद्र में आई है इस पर उतनी चर्चा बले ही न हुई हो लेकिन ये भारत की सक्से स्टोरी का एक बहुत बड़ा फैक्टर है आप बताईए जब गर आपके बिना नहीं चलता तो देश आपके बेना कैसे चल जाता ये बात साथ वरसों तक सरकारों को समझी नहीं आई कॉंग्रेज सपा की सरकारों ने मैलाओं के साथ क्या किया केवल उपेक्षा और असुरक्षा साथियों इंडी गडबंदन की मानसिता ही महिला विरोधी है इंडी गडबंदन वाले महिलाओं को आरक्षन का विरोध करते हैं जहां इनकी सरकार आती है महिलाओं का जीना दुबर हो जाता है मनारस के लोग तो यूपी बिहार दोनों में रहे जंगल राज से परिचीत है बेहन बेटियों का गर से निकलना मुश्किल था बेटियों को सुरक्षा के डर से पढ़ाई छोड़ कर गर पर बैठना पड़ता था और सपावाले कहते थे और बेशर्मी से कहते थे लड़के हैं लड़कों से तो गलती हो जाती है आज सपा के लड़के जरा गलती करके दिखाएं योगी जी की सरकार उनका वो हाल करेगी जो उन्होंने सोचा भी नहीं होगा माताओ बैनों पहली बार केंद्र में ऐसी सरकार आई है जितने महलाओं के सम्मान की चिंता की उन्हें इजजदगर दिये इसके लिए मध्याग उड़ा से के मोधी टॉइलेट टॉइलेट करता रहता है टॉइलेट बनाने में लगा है ग्यारा करोड टॉइलेट बनाए है मेरी करोडो करोडो माताओं का मैंने इजजदगर बनाया है लेकिन मुझे पता था मेरी बेहन बेटियों के लिए इसकी कितनी बड़ी जरुरत थी मोदी ने गरीब से गरीब महिलाओं के लिए बैंक खाते खुलवाए और वो भी एक रुपिये के खर्ज के बिना ताकि उन्हें जो भी पैसा मिले वो सुरक्षित रह सके मोदी ने करोडों पियेम आवास चार करोड से जाजा घर बनाए लेकिन उसकी रजिस्ट्री महिलाओं के नाम पर करवाई ताकि करोडों माताए घर की मालकिन बनी है अब महिलाए भी संपत्ति की मालकिन बन रही है ये बस योजनाए नहीं थी इसे नारी शक्ति को नया आत्म विस्वास मिला यही मेरा मिजन था यही मेरी सोच थी माताओ बहनों कॉंग्रेस की सरकारों की पहचान एक गाने से खूब होती है और वो गाना बहुत पपलर रहा है महंगाई डायन खाए जात है कॉंग्रेस आई महंगाई लाई कॉंग्रेस सरकार रही होती तो आज आपकी रसोई का बजेट दो गुना तीन गुना बढ़ चुका होता लेकिन यह भाजपा है कि गरीब का बेटा मोधी है मोधी लगातार प्रयास करता है कि आपके खर्चे कम हो और आपकी बचत जादा बड़े मोधी ने मुप्त राशन की योजना चलाई हुई है ताकि गरीब का ए घर का चूला जलता रहे इससे हर परिवार के सान में करीब करीब बारा हजार रुपिय बच रहे आपको जो उजवला का सिलिंडर मिलता है उसमें भी प्रती सिलिंडर आपको तीन सो रुपिय से जादा की बचत हो रही है बनारस में करीब चालीस हजार गरों में अब पाइप से रस्वई गैस की सप्लाई होती है बहुत जल्ड ही अस्ची हजार से जादा गरों को भी पाइप से गैस मिलने वाली है इससे भी आपकी बचत बढ़ेगी माताओ बहनो पिछले दस साल में बनारस के तीन लाज से जादा लोगों का यह आकड़ा जो कोई सुनेगा तो उनको असर्य होगा के एक सांसरत जब समर्पित भाव से काम करता है तो कितना बड़ा काम कर सकता है आपको जानकर खुशी होगी एक सांसरत के नाते मैंने एक काम के पीछे पड़ा मैं लगातार करता रहा हमारे कासी मैं तीन लाज से जादा लोगों का मोतिया बिंद का अपरेशन हुआ है ये छोटा काम नहीं है और हम पहमे पता है मोतिया बिंद के हर आपरेशन में कम से कम दस हजार का खर्चा होता है यहने दो आख का भी सजार मोति ने हाँ तीन लाज परिवारों के दस दस हजार रुपिये बचाने का पवित्र काम किया है यहां जनावसदी केंदरों पर 80% डिसकाउन 80% छूट के साथ सस्ती दवा मिलती है 100 रुपिये की दवाई 10 रुपिया 20 रुपिया 15 रुपिये में मिल जाती है सस्ती दवा से भी बनारस के लोगों का करोर रुपिया खर्च होने से बचा है यहां बनारस में 90 हजार से ज़्यादा गर्बवती महिलाओं को पी एम मात्रू बन्दना योजना का भी लाब मिला है इसके तहट हर गर्बवती महिला को पोशन के लिए 6,000 रुपिये सीधे मोधी सरकार उनके बैंक में खाते में जमा कराती है माताओं बेनो आयुशुमान भारत योजना से बनारस के सवा लाग से ज़्यादा लोगों ने मुप्त इलाज कराया है अब हम जानते हैं हमारे परिवारों में कितनी बिमारी क्यों न हो कितनी ही पीड़ा क्यों न होती हो लेकिन माताओं बेने काम करती रहती हैं गर में किसी को बताती नहीं है दर्द सेती है क्योंकि उनके मन में रहता है कि बिमारी के कारणा स्पताल जाएंगे बहुत बड़ा खर्चा हो जाएगा और अपने बच्चों के सर पे करज लग जाएगा और इसने माताओं बेने सहन करती हैं लेकिन बच्चों पर बोज नहीं होने देती है ये दर्द मैं जानता था और जब आपका बेटा दिल्ली में बैठा तो मैंने तय किया अब मैं जे किसी मा को ये पीडा सहन नहीं करनी पड़ेगी अस्पताल का पूरा खर्चा ये आपका बेटा मोदी उठाएगा और बनारस में जिन लोगन ने इस योजना का लाब लिया है अब तक करीब करीब उनका 200 करोड रुपिया जो अस्पताल में खर्च होने वाला था वो बच गया है क्योंकि वो खर्चा मोदी ने किया है और अब तो मोदी ने ये भी तै किया है कि हमारे देश में हमारे कासी में किसी भी परिवार में 70 साल की उपर के जो भी माता, पिता, दादा, दादी, चाचा, चाची, नाना, नानी जो भी होंगे अब उनके खर्चे की जिम्मेवारी भी अस्पताल में इले जुकी हिलाज की जिम्मेवारी पांच लाख रुपिया तक मुप्त हिलाज कि आपका बेटा मोदी करेगा आप अपना आयुश्मान कार बनवाईए बाकी सब मोदी पर छोड़ दीजिए माताओ बेनों मोदी ने कुछ महिने पहले ही पी-एम सूर्यगर मुप्त बिजली योजना शुरू किया है यहाँ बनारस में दो हजार से ज़्यादा गरों है सोलर प्रांट लग्व का है इससे भी लोगों के बिजली बिल में महिने के दो से डाई हजार रुपिय बच रहे हैं मतलब साल का पचीश से तीस हजार रुपिया बच रहा है चार जुन के बाद आपके आशिरवाद से जब नई सरकार बनेगी तो इसका विस्तार होगा और हर परिवार को 75,000 रुपिया यह सोलर पैनल के लिए दिया जाएगा और आपका बिजली का बिल जीरो हो जाएगा माताओ बेहनो इंडी गड़बंदन के नेता खुले आम कहते हैं कि हिंदुओं में जो शक्ती है न वो शक्ती का मैं विनास करके रहूंगा शक्ती के विनास की बात करते हैं लेकिन चार जुन के बाद मोदी सरकार वे तो शक्ती का विनास चाहते हैं मोदी आपकी शक्ती को महा शक्ती बना करके रहेगा मैं लगातार आपके लिए काम कर रहा हूं आपके आशिरवात से लगातार नई उर्जा मिलती रहती हैं न ठकता हों न रुखता हों यही सपना लेकर चलता हों कि मेरे एक सो चालिस करोड देशवात्यों के जीवन की मुसिबतें जितनी कम कर सको मैं निरंतर करता रहूं भाजपाने अपने संकल्प पत्र में तीन करोड नए घर बनाने की बात कही है मेरा एक काम करोगे आप लोग जड़ा हाथ उपर करके बताईए मेरा एक काम करोगे सबके सब आथ उपर करके जोर से बताईए मेरा काम करोगे आपके आवाज दूर तक जानी चाहिए मेरा काम करोगे अभी आप लोग लोगों के घरों में संपर्क के लिए जाते होंगे महले में जाते होंगे छोटे छोटे इलाके में जाते होंगे चाल में जाते होंगे, बस्ती में जाते होंगे कहीं पर भी कोई परिवार अगर जोपड़ी में रहता है कोई परिवार अगर कच्चे घर में रहता है मेरी तरब से उनको कह देना कि चार जुन के बाड़ उनको भी पक्का घर मिल जाएगा ये मोधी की गारंटी है और इसलिए मैं तीन करोन नए गर बनाने की योजना लेकर के चल रहा हूँ माताई बेहने सेल फेल गुरूप की महलाओं को हम ड्रोन पाइलोट बना रहे और मैं ऐसी महलाओं को मिला उन्हें खाथ हमको तो साइकल भी नहीं आती थी अब ड्रोन पाइलोट बन गए पूरा गां हमको पाइलोट करके बुला रहा है और ये ड्रोन पाइलोट बेहने हमारे देश में कृशी कांत्री का नेत्रुत्व करने वाली है पहले मुद्रा योजना में दस लाख रुपया का लोन मिलता था और मुझे खुशी है कि मुद्रा योजना का सरवाजिक लाफ हमारी बहनों ने उठाया है पहले दस लाख देते थे अब विस लाख रुपया मिलेगा आपके परिवार की चिंता करने वाले मोदी ने मुप्त राशन योजना को भी पांच साल के लिए बढ़ा दिया है माता ओ बैनों अगले दस दिन हमें काशी के गर गर जाना है यहां जो हर तरफ विकास कारिय हुए है वो अभूत पुर्व है काशी के गर गर में हमें इन विकास कारियों की बात पहुचानी है इन से यहां रोजगार के भी नए मौक्या बने है पिछले ढ़ाई साल में सोला करोर चे अधिक स्रदालों स्रीकाशी विश्वनाद धाम में दर्सन करने आये हैं सोला करोर लोग आने से हर प्रकार का कारोबार बढ़ता है आज पूरे बनारस में दुकानों का, जमिनों का, होटलों का होमसे का रेड बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि इतनी बड़ी संग्या में लोग यहां आ रहे इसे सबसे ज़्यादा फाइदा बनारस के ही लोगों को हो रहा है फूल बेचने वाला भी कमा रहा है खिलोने बेचने वाला कमा रहा है साड़ी बेचने वाला कमा रहा है नाव वाला कमा रहा है आटो रिख्षा वाला कमा रहा है हरे एक क्यों काशी मैं आपने देखा है आदूरी बनास डेरी खुल चुकी है वो भी हमारे गाउं के लोगों के लिए दूद उत्पादकों के लिए बहुत बड़ा वर्दान साबित हुई है इससे अकेले बनारत के ही 14,000 से जादा पसुपालक जुड़े है बनास डेरी आने के बाद पसुपालकों के आमद ने सालाना सबालाथ रुपिय से जादा बड़ी है माताओ बैनो बनारत में नारी शक्ति के लिए इतना काम हुआ है कि उसे बताते बताते देर रात हो जाएगी आपने इतना समय निकाला मैं आप सभी माताओ बैनों का अभारी हूँ लेकिन याद रखिएगा हमें हर बूत जीतना है हर बूत जीतना है जीतेंगे जीतेंगे हमें हर बूत कमल खिलाना है खिलाओगे और जादा से जादा मतदान मतदान के सारे रिकॉर्ड तोड़ने मैं एक आइडिया बताऊँ आपको मतदान जादा से जादा कैसे करोगे हमारी बहने बूत में एक-एक बहन पचीस-तीस बहनों को ले करके निकले ठाली बजाते बजाते डोल बजाते बजाते गाना गाते गाते पोलिंग स्टेशन पर जाए और दस मज़े के पहले एक पोलिंग